कि नमस्कार दोस्तों मैं विश्णूप ताप सिंग अपनी कंप्यूटर पार्ट साला के इस यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूं यह हमारा टैली यार्पी 9 का लेक्चर चला है आज हमारा लेक्चर नमबर 21 है जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हूं लोग से मेरा रिक्वेस्ट है कि लेक्चर नमबर 1 से डे बाई डे जैसे हमारा लेक्चर है वैसे अगर देखते हुए चलें तो उनको ज्यादा क्या होता है और एक बार स्लेबस देख लेते हैं यह हमारा स्लेबस है ओवर्यू आप टैली से स्टार्ट हुआ है एक बार मैं फिर से बता दूं जो फ्रेंड्स इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं और टैली पर अच्छी नॉलेज चाहते हैं उनको अकाउंट्स बैक करते आप आएंगे आज का टॉपिक है हमारा बैंक रिकंशिलेशन फ्रेंड्स छोटा टॉपिक है यह इसमें ज्यादा समझने की जरूवत नहीं है हम लोग आईए टैली के अंदर चलते हैं और बहुत ही इजी टॉपिक है आराम से कवर अप हो जाएगा तो फ्रेंड्स आ टाइप की वर्किंग की थी यानि हमने डिफाइन किया था कि किन किन चीजों को हमें कैश से पेमेंट करना है और किन किन चीजों को हमें बैंक से पेमेंट करना है तो एक बाद डेबुक में चलके देख लेता है डिस्पले में गया और इसके बाद से डेबुक में जाएंग फ्रेंड्स यह देखें यहाँ पर फरनीचर हमने बैंक से पेमेंड किया हुआ है यहां पर मैं इसको हुआ Phul Detail show कर देता हूं electricity भील है टेलफोन भील है eingछालरी है यह सभी अमने wie re CB我 Benk reconciliation का मतब होता है कि जो भी चेक payment हम करते हैं आज चेक से जो भी चीज़ हम लोग receive करते हैं जो भी payment receive करते हैं वो होता क्या है जैसे यहां प्र आप देखिये हमने फञेस्ट कर इसको चेक किया इसलिए अमारा बैंक्यमेंट में गया हुआ है और यह entry हुई है हमारी 14-2019 को तो जो entry की date है वो date हमने यहां पर डाल दी है 14-2019 बट यह जो चेक हमने पे किया हुआ है यह चेक हमारा same date में तो clear होगा नहीं यह clear होगा एक दिन या दो दिन बाद तो friends bank reconciliation में हम लोग क्या करते हैं bank की bank में check की जो clearance date होती है चाहो received check हो चाहो paid check हो उस clearance date को हम लोग enter करते हैं उससे हम लोग कहते हैं bank date यह working करने के लिए हम लोगों को जाना पड़ता है bank reconciliation option में तो friends हाई हम लोग चलते हैं balance sheet पे यहां से balance sheet पे गया balance sheet पे all telephone करेंगे details शो करेगा यहां पे आप right side में देखेंगे यह right side में आपको यहां पे bank account शो कर रहा है यहां पे bank account पे जब आप enterprise करेंगे एक बार और enterprise करिए एक बार और enterprise करिए तो यहां पे एक date में की गई सारी bank से entries आपको शो करेंगी तो यहां पे आपका bank deposit है, bank withdrawal है, deposit withdrawal में कुछ करना नहीं है आपको, यह जो आपने furniture का payment bank से किया है, यानि चेक इसू किया है, इसकी clearance date यह इतना जो 11,350 रुपीज का चेक इसू किया हुआ है, यह सभी चीजों का सारे expenses का एक साथ आपने चेक इसू किया हुआ है, यह सभी जो payment की date है, वो हम यहाँ पे enter करेंगे, कि यह हमारा जो check clear हुआ है, यह किस तारीक को clear हुआ है, तो friends इसके लिए shortcut की ध्यान से सुनिए, आपने F5 होता है, जैसे ही F5 प्रेस करेंगे, तो आपके उपर यहाँ पे एक reconciliation का option शो करेगा, यह अब bank reconciliation में enter हो चुका है, और यहाँ पे आपसे bank की date पूछी जा रही है, तो friends यहाँ पे हम लोग bank की date एंटर कर देंगे, यहाँ पे जैसे मान लीजिए, एक 14 2019 को furniture हमने purchase किया, चेक दी, और अगले दिन दो तारीक को यह हमारा clear हो गया, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 2-4, एंटर करेंगे, यह देखे, clearance date आ गई, और इसकी date हम नहीं डालते हैं, एंटर कर देते हैं, यह accept हो गया, अब देखिए, सारी चीने शो कर रही है, फिर से जड़ा F5 प्रेस करिए, और फिर देखिए, यह आपने F5 प्रेस किया, friends, यहाँ पर आप देख रहे हैं, furniture गायब हो गया है, क्योंकि furniture का payment बैंक से कट चुका है, अब electricity bill की बारी है, इसका भी हम दो तारीक को ही entry कर देते हैं, क्योंकि friends, दो तारीक से आगे की entry नहीं कर सक सकते हैं, क्योंकि यह हमारा educational version है, और educational में एक तारीक और दो तारीक में ही entry होती है, enter करेंगे, enter, यह भी हमारा clear हो गया, अब अगेन F5 प्रेस करिए, यह देखिए, ship deposit of withdrawal शो कर रहा है, बाकि जो दो हमने check से payment किये थे, वो सभी, जो entries थी, वो हमारी गायब हो गयी, यानि उनका payment हमारे account से cut चुका है, इसी तरह से जो payment received हो, उसकी भी entry कर सकते हैं, जैसे हमने check receive किया, जैसे suppose हमने किसी को सामान बेचा, उसने हमको check pay किया, तो हम क्या करेंगे, उसकी भी entry इसी तरह से कर देंगे, और bank की clearance date डाल देंगे, तो friends यह था हमारा आज का topic, hope आपको अच ज्याद स्यादा लोगों की help हो सके, thank you.